हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel advance study point में। और आज हम झारखंड बोर्ड के कक्षा दसवीं के विज्ञान के model set एक का सलूशन करेंगे। ये वीडियो इस बार दसवीं की बोर्ड की परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों के लिए बहुत ही सहायक होगी। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को ध्यान से देखें और इसके अंत तक बने रहें। पहले वीडियो में शुरू के 20 प्रश्नों का उत्तर दिया जाएगा, बाकी के 20 प्रश्नों का उत्तर इसके नेक्स्ट वीडियो में अपलोड किया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले दिशा निर्देशों पर नज़र डालते हैं। सभी प्रश्नों के उत्तर अनिवार्य हैं। कुल 40 प्रश्न दिए गए हैं, जिनमें से प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको एक अंक दिया जाएगा। प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से सही उत्तर का चयन करना है और गलत उत्तर के लिए कोई अंक काटे नहीं जाएंगे, यानी यहाँ नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं। तो हमारा सबसे पहला प्रश्न है, दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो हमें पता है कि दाढ़ी बनाने के लिए हमें अवतल दर्पण का उपयोग करना चाहिए, यानी इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, अवतल दर्पण। हमारा अगला सवाल है, गोलीय दर्पण में फोकस दूरी एवं वक्रता त्रिज्या के बीच का संबंध क्या है? यानी यहाँ हमसे पूछा जा रहा है कि किसी भी गोलीय दर्पण के लिए उसकी फोकस दूरी तथा वक्रता त्रिज्या के बीच क्या संबंध होता है। तो किसी भी गोलीय दर्पण के लिए उसकी फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। यहाँ पर सही उत्तर होगा option number B, F is equals to R by two. तो इसका सही उत्तर होगा option number B. Hello students, एक बार फिर आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel advance study point में। और आज हम झारखंड बोर्ड के कक्षा दसवीं के विज्ञान के model set एक का सलूशन करेंगे। ये वीडियो इस बार दसवीं की बोर्ड की परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों के लिए बहुत ही सहायक होगी। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को ध्यान से देखें और इसके अंत तक बने रहें। पहले वीडियो में शुरू के 20 प्रश्नों का उत्तर दिया जाएगा, बाकी के 20 प्रश्नों का उत्तर इसके नेक्स्ट वीडियो में अपलोड किया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं।
सबसे पहले दिशा निर्देशों पर नज़र डालते हैं। सभी प्रश्नों के उत्तर अनिवार्य हैं। कुल 40 प्रश्न दिए गए हैं, जिनमें से प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको एक अंक दिया जाएगा। प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से सही उत्तर का चयन करना है और गलत उत्तर के लिए कोई अंक काटे नहीं जाएंगे, यानी यहाँ नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं। तो हमारा सबसे पहला प्रश्न है, दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो हमें पता है कि दाढ़ी बनाने के लिए हमें अवतल दर्पण का उपयोग करना चाहिए, यानी इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, अवतल दर्पण। हमारा अगला सवाल है, गोलीय दर्पण में फोकस दूरी एवं वक्रता त्रिज्या के बीच का संबंध क्या है? यानी यहाँ हमसे पूछा जा रहा है कि किसी भी गोलीय दर्पण के लिए उसकी फोकस दूरी तथा वक्रता त्रिज्या के बीच क्या संबंध होता है। तो किसी भी गोलीय दर्पण के लिए उसकी फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। यहाँ पर सही उत्तर होगा option number B, F is equals to R by two. तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल अगला सवाल, प्रकाश के अपवर्तन की क्रिया में कौन सी भौतिक राशि अपरिवर्तित रहती है? तो प्रकाश के अपवर्तन की क्रिया में उसकी आवृत्ति ऐसी भौतिक राशि है जो अपरिवर्तित रहती है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, आवृत्ति। अगला सवाल, किसी अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से होकर गुजरेगी? तो किसी भी अवतल दर्पण से प्रकाश के परावर्तन के बाद वह उसके फोकस से होकर गुजरती है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, एफ। अगला सवाल, किसी दर्पण से वस्तु को कहीं भी रखने से वस्तु के बराबर आकार का सीधा प्रतिबिंब बनता है तो दर्पण होगा। यानी यहाँ पूछा जा रहा है कि अगर किसी वस्तु को दर्पण के सामने कहीं भी रखा जाए और उसका सीधा तथा बराबर आकार का प्रतिबिंब बने तो वह कैसा दर्पण होगा? तो ये सारी विशेषताएं समतल दर्पण में होती हैं, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, समतल। अगला सवाल, प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं? तो प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम होते हैं।
प्रकाश के अपवर्तन तथा परावर्तन दोनों के ही दो दो नियम होते हैं। सो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, दो। यहाँ जानने वाली बात यह है कि अगर एग्ज़ाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रकाश के अपवर्तन के नियमों का उल्लेख करें, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि प्रकाश के अपवर्तन के निम्न दो नियम हैं जो कि इस तरह से हैं। पहला, आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा दोनों माध्यमों को पृथक करने वाले पृष्ठ के आपतन बिंदु पर अभिलंब सभी एक ही तल में होते हैं। तथा दूसरा नियम है, आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या दोनों का अनुपात स्थिर होता है। तो आइए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला प्रश्न, किसी गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 50 सेंटीमीटर है तो उसकी फोकस दूरी होगी, यानी यहाँ पर वक्रता त्रिज्या 50 सेंटीमीटर दी हुई है तो उसकी फोकस दूरी निकालनी है। हमें पता है कि F is equals to R बटा दो होता है, यानी अगर वक्रता त्रिज्या 50 सेंटीमीटर दी हुई है तो उसकी फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की आधी होगी, यानी 25 सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, 25 सेंटीमीटर। अगला सवाल, एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता होगी, यानी यहाँ पर क्षमता निकालनी है जिस उत्तल लेंस की फोकस दूरी एक मीटर दी हुई है। तो हमें पता है कि P is equals to एक बटा एफ होता है, यानी एक बटा एक। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option number B, one dioptre. आप इस तरह से ही अपने कॉपी में कैलकुलेट करके देख सकते हैं। प्रश्न संख्या नौ, किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा होती है, यानी यहाँ पर पूछा जा रहा है कि किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा किस तरह की होती है। तो किसी भी उत्तल लेंस की फोकस दूरी, चाहे वो किसी भी तरह की हो, उसकी फोकस दूरी हमेशा धनात्मक होती है, यानी ऑप्शन नंबर ए पॉजिटिव। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए पॉजिटिव। अगला प्रश्न, प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि प्रकाश का वेग निम्न दिए गए माध्यमों में से सबसे न्यूनतम किस माध्यम में होगा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कांच में। तो प्रकाश का वेग न्यूनतम कांच में होगा। अगला सवाल, चार डायोप्टर क्षमता वाले अवतल लेंस की फोकस दूरी होगी। यानी यहाँ पर पूछा जा रहा है कि किसी भी अवतल लेंस की क्षमता अगर चार डायोप्टर दी हुई है तो उसकी फोकस दूरी कितनी होगी। तो हमें पता है कि P बराबर वन बाई एफ, तो अगर यहाँ चार डाला जाए तो इसकी फोकस दूरी निकल कर आती है पच्चीस सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी पच्चीस सेंटीमीटर। अगला सवाल, किसी उत्तल लेंस की फोकस अंतर, किसी उत्तल लेंस का फोकस अंतर पचास सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता होगी, यानी यहाँ फिर से किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी पचास सेंटीमीटर दी हुई है तो उसकी क्षमता ज्ञात करनी है। तो हमें पता है F is equals to एक बटा पी या P is equals to एक बटा एफ। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी टू डायोप्टर, एक बटा पचास। इसे कैलकुलेट करने पर हमें सही उत्तर मिलेगा टू डायोप्टर। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल, प्रकाश का वेग सर्वाधिक होगा, यानी यहाँ पर पूछा जा रहा है कि निम्न दिए गए माध्यमों में से प्रकाश का वेग सर्वाधिक किस माध्यम में होगा। तो प्रकाश का वेग सर्वाधिक निर्वात में होता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, निर्वात में। अगला सवाल, दिए गए प्रक्रम में कौन ऊष्माक्षेपी है? तो दिए गए प्रक्रमों में से ऊष्माक्षेपी प्रक्रिया कौन सी है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी पाचन की क्रिया। तो पाचन की क्रिया के फलस्वरूप हमारे शरीर में ऊर्जा का निर्माण होता है जो कि ऊष्मा का ही एक प्रकार है। अतः पाचन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है या प्रक्रिया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, पाचन। अगला सवाल, चिप्स के पैकेट विकृत गंधिता से बचने के लिए कौन सी गैस डाली जाती है? यानी चिप्स के पैकेट जो कि जनरली स्टोर्स में हमें मिल जाते हैं, उन पैकेटों में कौन सी गैस डाली जाती है ताकि वह लंबे समय तक बने रहें? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी नाइट्रोजन। तो चिप्स के पैकेटों में नाइट्रोजन की गैस डाली जाती है ताकि वे विकृत गंधिता से कुछ लंबे समय तक बचे रहें। अगला सवाल, जंग लगना किस प्रकार की अभिक्रिया है?
तो जंग लगना एक संयोजन अभिक्रिया का उदाहरण है, जिसमें लोहा ऑक्सीजन के साथ संयोग करके उसका ऑक्साइड बनाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, संयोजन अभिक्रिया। अगर हमसे एग्ज़ाम में पूछा जाता है कि संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं, इसका उल्लेख करें, तो इसमें हम लिख सकते हैं कि संयोजन अभिक्रिया वैसी अभिक्रिया होती है जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ संयोग करके एक नए पदार्थ का निर्माण करते हैं, उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। तो इस तरह से आप एग्ज़ाम में उत्तर लिख सकते हैं। आइए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दिए गए अभिक्रिया में किस पदार्थ का उपचयन हो रहा है? तो यहाँ पर हम साफ देख सकते हैं कि कार्बन जो है वह ऑक्सीजन के साथ मिलके कार्बन मोनोक्साइड का निर्माण कर रहा है, यानी यहाँ कार्बन उपचयित हो रहा है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, कार्बन। अगला सवाल, दिए गए कौन सा रासायनिक समीकरण संतुलित है? तो यहाँ चार रासायनिक समीकरण दिए गए हैं, जिनमें से प्रत्येक को देखकर हमें बताना है कि इन चारों में से कौन सा रासायनिक समीकरण संतुलित है और सही है। तो मैंने पहले से गिना हुआ है, आप भी एक बार अपने नोट कॉपी में गिन के देख सकते हैं कि दिए गए समीकरणों में से जो समीकरण नंबर एक है, यानी ऑप्शन नंबर ए, वह सही है। यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिलकर कैल्शियम कार्बोनेट तथा जल का निर्माण कर रहे हैं। तो यह रासायनिक समीकरण संतुलित और सही है। तो इसीलिए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल, दिए गए चित्र में कौन सी अभिक्रिया हो रही है? तो नीचे एक रासायनिक समीकरण दिया गया है, जिसे देखकर हमें बताना है कि इसमें कौन सी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। तो इस समीकरण को देखकर यह पता चलता है कि दिया गया समीकरण विस्थापन अभिक्रिया का एक उदाहरण है। सो इसका सही आंसर होगा विस्थापन अभिक्रिया या डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो अगर हमें एग्ज़ाम में यह पूछा जाता है कि विस्थापन अभिक्रिया को उदाहरण सहित लिखें या विस्थापन अभिक्रिया का उल्लेख करें, तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि विस्थापन अभिक्रिया वैसी रासायनिक अभिक्रिया होती है जिसमें कोई तत्व किसी यौगिक से दूसरे तत्व को हटाकर खुद उसका स्थान ग्रहण कर ले और एक नया यौगिक बनाए, उसे विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। यहाँ पर जानने वाली बात यह है कि विस्थापन अभिक्रिया में विस्थापित करने वाला तत्व विस्थापित होने वाले तत्व से ज़्यादा रिएक्टिव या क्रियाशील होता है।
तो इस तरह से आप विस्थापन अभिक्रिया को उदाहरण सहित लिख सकते हैं। उदाहरण पे आप जो ऊपर अभिक्रिया दी हुई है इसको लिख सकते हैं। आइए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की ओर। दिए गए पदार्थ में कौन गंधीय सूचक की तरह व्यवहार करता है? तो दिए गए चारों पदार्थों में से प्याज एक ऐसा पदार्थ है जो गंधीय सूचक की तरह व्यवहार करता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी प्याज। तो अब इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हुए उम्मीद है कि आपको यह अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you so much. Thanks for watching this video.